आज मैं फिर आप लोगों से बात करने आई हूँ और आज मैं आपको बताना चाहते हूँ कुछ जो मिले साथ हुआ है डे बिफोर यस्टेड़े 21st of November was a nightmare for me So I want to share this experience ये वीडियो बनाने का मतलब सिर्फ इतना है कि मैं चाहती हूँ कि जो चीज मुझे नहीं पता थी हो सकता है मैं बेवकुफ हूँ हो सकता है कि कुछ लोग कहेंगे कि आपको इतनी सी चीज पता नहीं थी आपने कैसे किया लेकिन हो सकता है कुछ लोग अभी भी हैं जिनको नहीं पता हो मेरी तरह और उनसे ये भूल ना हो जाए गल्ती ना हो जाए इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ आपने कैसे के लेकिन हो अगर मेरे पास कैश कभी नहीं होता अगर मेरे पास कैश होगा तो या तो या तो 100 रू या 200 रूपीज इतना ही रखती हूं और आपने कैश नहीं होता कभी 21st of November को क्या हुआ, मेरा Paytium मैंने यूज करने कोशिश करी, ग्रॉसरी शॉप पे सुबह, तो वो नहीं चला, थ्री टाइम्स, थ्री टाइम्स वो नहीं चला, और उसमें मेसेज आया, something went wrong, or something ऐसे, so I was shocked कि या, क्यों नहीं चल रहा, network भी है, तो मैंने Google Pay यूज किया, और Google Pay से मैंने continue किया, उसी दिन जब मेरा सुबह नहीं चला, मेरे पास दोपहर को message आता है, कि your KYC is not completed, and this is the number, एक number आया उसमें, you can contact this person, for your KYC, so, क्योंकि मैं Uber में भी बहुत travel करती हूँ, तो यह KYC का जो चक्कर होता है, यह Uber drivers को भी बहुत परिशान करता है, चीक है, तो मैं KYC लगाता सुनती रहती हूँ, कि मैड़म मेरा KYC नहीं हुआ है, इसलिए मेरा Pay टियम नहीं चल रहा, तो मैं frequently यह चीज सुनती हूँ उनसे, कि KYC के वेसे उनका Pay टियम उरूख गया है, तो मुझे ऐसा लगा कि शायद मेरा KYC है, कुछ होआ होगा नहीं चल रहा है, और वो message मैंने connect किया, कि मेरा पेटियम नहीं चला, तो वो इसी का message आया होगा, मुझे बिल्कुल भी कोई और अंताजा नहीं था, फिर भी मैंने उस पे call नहीं किया, उस number पे, और मैं अपना normal day कर रही थी, शाम को मेरे पास एक call आता है, और उस call में वो बोलता है कि, मैणम आपका KYC नहीं हो रखा है, 40% और बाकी है, तो मैंने कहा कि, अच्छे तो मुझे क्या करना पड़ेगा, तो उसने मुझे कहा कि, आपको मुझे कुछ नहीं बताना है, मैं आपको बताता हूं, और आप अपने आप अपना KYC कर सकते हो, तो, I was fine with it, because, जहां तक मुझे पता है था, कि fraud में आपका CVV नंबर आपको किसी को नहीं बताना चाहिए, और आपको अपना OTP जो आता है, जब हम कोई transition करते हैं, वो OTP किसी को नहीं बताना चाहिए, तो, यह details हैं, जो आपको share नहीं करना चाहिए, और अगर कोई आपको link भेजता है, ऐसे message में, तो आपको वो link पर click नहीं करना चाहिए, लेकिन मुझे यह नहीं पता था, जो मैं आगे बताने वाली हूं, तो, उसने कहा कि मैं आपको एक app डाउनलोड करना है, वो है quick support, आप डाउनलोड करते ही, उसने कहा कि allow करो उसमें, मैंने allow किया, और उसके बाद मेरे mobile का सारा details, जो भी मेरे mobile पे हो रहा था, उसके पास चला गिया, वो देख सकता था कि क्या हो रहा है मेरे mobile में, ठीक है, उसने कहा, आपकी paytm जो limit है, वो मैं increase करना चाहता हूं, इंक्रीज करवाने के लिए आपको अपने कार्ड की डीटेल दीजिया, आप मुझे माँ बताईए, आप खुद डीटेल डालिए, और आपकी limit इंक्रीज होगी, तो मैंने कहा भी उसे कि मुझे limit नहीं बट चाहिए, मुझे भीया, क्योंकि मैं अपना payment नहीं लेती, बोलत इंक्रीज के लिए गूगल पे और यह सब वन रूपी की तो भी मुझे शक नहीं हुआ, बिकॉज ऑथेंटिकेशन के लिए गूगल पे और यह सब वन रूपी की ट्रांसक्शन करते हैं, और जो कि आपको तुरंत वापस आता है आपके अकाउंट में, लेकिन जब दूसर की ट्रांसक्शन हुई 1499 रूपीज की, तो आई वस शॉक्ट, मैंने उसको बोला भया, यह मेरे पैसे कहां कट गए, यह क्या हो रहा है यहां पे, तो उसने बोला की मैडम आपकी लिमिट बढ़ रही है, यह पैसे आपके दुबारा अकाउंट में रिफलेक्ट करेंगे, तो मैं अब में पास, क्योंकि मुझे पता नहीं कि उस एप से हो रहा है, मैं सर्फ continue से बात कर रही हूँ और मेरा, फिर तीसरी ट्रांसक्शन हुई 9999 रूपीज की, तब मेरा दिमाग सनग गया था, और तब तक मैं समझ गई थी कि मैं first चुकी हूँ मैं किसी चीज में, ठ कोई कोई बड़ी ट्रांसक्शन कर रहता है, वो आपको कॉल करते हैं, कन्फर्म करने के लिए, तो जैसे उनका कॉल आया, मैंने उनको बोला कि ये ट्रांसक्शन मैं नहीं कर रही हूँ प्लीज स्टॉप दिस पेमेंट, ठीक है, और मेरे अकाउंट में और कुछ कोई पेम मैं आपको बता नहीं सकती कि अपनी महनत की कमाई, ठीक है, जो मैं दिन रात लगा कर कमाती हूँ, वो मेरे सामने, मेरे सामने, मेरे सामने, मेरे पैसों की कटने की मेसेजिस आ रहे थे, और मैं कुछ नहीं कर पा रही थी, मैं जो, I was just shouting, और मैं घर में अकेली थी, and I am very thankful to my neighbor, who was with me, because, मेरे लिए वो बहुत बड़ा सब्मा था, बहुत बड़ा जटका था, मैं जो, नहीं handle कर पा रही थी, and, सच बताओं तो, मैं मरते-मरते बची हूँ, उस चीज से, जो पैसे गए-गए, शायद मैं भी चली जाती उस दिन, फिर, and मौके पे मेरे husband आ गए, तब तक मेरे husband आ चुके थे, उस बंदे ने मेरा दूसरा debit card भी, उसकी entry करवा करके, उसमें से पैसे कटने शुरू ही हो गए थे, कि मेरे husband आ गए, और उन्होंने तुरंत वो app डिलीट किया, वो app डिलीट किया, तब मेरे पैसे कटने बंद ह लेकि मेरा जो पहला account था, वो पूरा खाली हो चुका था, all money gone, ठीक है, and still वो phone पे था, कि मैं आपकी पैसे जा रहे हैं, आपकी पैसे वापिस कर देंगा, अभी करता हूं मैं, आपको card to card वापिस करता हूं मैं, and मुझे यह उम्मीद थी कि हाँ, शायद वापिस कर देगा हमने paytium में complain करी, सब किया मैंने, cyber police वारों ने, जो सुनाया मुझे सुनाया, ठीक है, can you believe कि मुझे अगले दिन उस बंदे का दुबारा phone आता है, उस fraud का, ठीक है, मैंने वो phone ने उठाया, that time I was in bank, ठीक है, I was doing all the formalities to freeze my account and everything, so मेरे हजबन ने phone उठाया वो, और he was casually talking, कि पैसे न, आजाएंगे आशाम तक, आपकी wife कैसी है, कल वो बहुत परिशान हो गई थी, ठीक है, या तो वो ये देख रहा था, कि अगर मैं phone उठा लेती, तो वो कोशिश करता मेरे दूसरे account से पैसे लेने की, या तो पता निकिसले उसने phone किया, जब मैंने cyber police को ये information दी कि मेरे पास वो दुबारा phone आया, आ रहा है उस बंदे का, तो उन्होंने कहा कि block that number, मुझे एक बास समझ में नहीं आई, कि why to block, why can't we trace that number, it's a scam, ठीक है, मेरे दो कोशन है, कि पेटियम की security कहा है, ठीक है, जब पेटियम हम इतना उस पे dependent हो गए हैं, लेकिन पेटियम की security कहा ह है, पहली बात मेरे पेटियम ना चलना, ये इंडिकेट करता है, कि इसका मतलब मेरे पेटियम शाद पहले ही hack हो चुका था, कि कि उसका ना चलना और फिर KYC का message आना, अगर मेरे पेटियम चल रहा होता, और तब मुझे message आता, तो शायद मेरे कंदर click करता, कि मेरे पेटिय वालों को बोला, कि आप मैं ये payment नहीं कर रही हूं, please stop कराएं इसको, तो भी वो रुका नहीं, तो भी होता गया, क्या हमारे पास कोई technology नहीं है, कि हम, मतलब क्या है, कुछ तो loophole है ना, तीसरा ये, जब मैंने उस cyber police को बोला, कि आप मेरे पास वो phone आ रहा है, तो उन्हों मैंने कहा, मैंने कहा, हम वो trace नहीं कर सकते, sir, why should I block that number, तो उन्हों ने बोला, madam, आपना crime patrol बहुत देखते हो, आपको लगता है, कि number से trace किया जा सकता है, क्या, आप मेरे पास आना, मैं आपकी आदे घंटे की class लूँगा, और आपको बताऊंगा, मेरा question आप लोगों से है, और सब से है, मेरे साथ जो होना था हो गया, इस वीडियो का एक मतलब है, कि आप सब aware रहें, ये जो हो रहा है, दूसरा, मेरा question ये है, government से, कि हमने हर चीज़ को digital करने की कोशिश करिये, कि आप इस से use करें, ये use करें, पर security कहा है, और जब किसी साथ ऐसा होता है, तो police कैसे ये क्या answer था, कि आप crime pattern बहुत देखते हो, ये एक common knowledge है, I think सबकी, कि हाँ, mobile number से किसी को trace किया जा सकता है, जब mobile से इतनी सारी चीज़े हो रही है, तो trace कि नहीं हो सकता, ये जवाब था उसका, विकर शायद उसके लिए मेरे पैसे उतने माइन रखते, क्योंकि मैं शायद politician नहीं हूँ, शायद मैं, मैं एक आम आदमी हूँ, ठीक है, तीसरा, मुझे पता HDFCB भी कुछ नहीं करेगी, कोई कुछ नहीं करेगा, ठीक है, so, मैं अब अपनी तरफ से ये कर सकती हूँ, कि मैं at least जितने लोगों से मिल रही हूँ, जितने लोगों को जानती हूँ, और ज ठीक है, अगर आप Paytm यूज करते हैं, मैं तो बोलूगे, यूज करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, back to normal, cash यूज करें, ठीक है, अपनी UPI pin, अपने mobile में ऐसे safe, किसी भी ऐसे app को, HDFC या किसी भी bank के app को रखने की जरूरत नहीं है, because it is not safe, जब आपके सब कुछ ऐसा हो जाएगा, तो यह वही bank है, जो आपका support नहीं करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, कोई कुछ नहीं करेंगे, ठीक है, और हमें, I think, उसके बाद अगले दिन ही, कल के निउस पेपर में आया, Paytm का ये, क्योंकि, I think, मेरे से पहले भी लोग बैठे हुए थे, जब मैं साइबर प पास ऐसे messages, same messages आये हुए हैं, और उसमें से दो लोग ये, वो भी कह रहे थे, कि हम ये करने ही वाले थे, कि बात कर लेते हैं, कि वाइस ही करवा लेते हैं, अच्छा हुआ आपने बता दिया, तब मुझे लगा कि, thank God कि मैंने बात कर ली इस बारे में, thank God कि मेरे through, उनको प बता सकें, बताएं, और किसी को भी इस सदमे से बचाएं, because it is not easy to handle this, चाहे वो 5,000 रुपीज हो, चाहे वो 5,000 रुपीज हो, किसी की hard earned money उसके सामने चली जाए, इस तरह से, ये जहलना बहुत मुश्किल होता है, thank you.